गुट मॉर्निंग चिल्डरन वेलकम बैक इन यूर मैट्स ओनलाइन क्लास तो अभी हमने पिछली क्लास में एक्सेसाइट सेल्फ सिक्सडी की थी जिसमें हमने प्राइम फेक्टराइजेशन से ट्री मैथर से और डिविजिन मैथर से दोनों से हमने क्या किया था अब यह है कि हमें किसी नंबर के बारे में कैसे पता चलाएगा कि कोई नंबर किस नंबर से डिवाइड होगा तो उसके लिए कुछ हमारे पास डिविजिबिल्टी रूल्स है यानि डिवाइड करने के कुछ रूल्स होते हैं जो हम लोग अभी पढ़ेंगे जैसे अभी मैं आपको बता रही थी कि जब हम टू से डिवाइड करते हैं तो हम लास्ट में देखते हैं कि टू वाली टेबल आती है से जीरो है सिक से एट है न तो इस तरह अब हम लोग कुछ डिविजिबिल्टी रूल्स पढ़ेंगे तो आप लोग उनको ध्यान से सुन टू फोर्स एट लेकिन हमें वन क्या बच रहा है हमारे पास रिमेंडर यानि वो डिवाइड नहीं हो रहा तो रिमेंडर जब नहीं बचता ता ता मिंस वो नंबर डिवाइड होता है माल लो आपके पास सिक्स टॉफी आपको टू लोगों में बाटने है तो टू थी जा सिक्स यानि आपके पास कुछ नहीं बचा डिवाइड का यही होता है कि डिवाइड में बचना कुछ नहीं चाहिए here are some common rules which help us to find at a glance whether a given number is divisible by another number or not without actual dividing अब हम कुछ नंबरों को बता सकते कि नंबर इस नंबर से डिवाइड होता है कि नहीं पहला हमारा है सबसे छोटा नंबर 2 थीख है divisibility by 2 यानी कोई नंबर 2 से डिवाइड कब होता है A number is divisible by 2 कोई भी number 2 से कब divide होता है If its last digit is an even number जैसे अभी हमें आपको पहले भी पढ़ा रहे थी मैं कि सारे numbers जिनके last में 2 की table वाले number that means 0, 2, 4, 6, 8 होता है वो 2 से divide हो जाते हैं जैसे number ending 0, 2, 4, 6, 8 यानि ये सारे number जिनकी last के digit क्या हो रही है 0, 2, 4, 6, 8 है दिवाइड हो जा रहा है For example, अब देखिए 6 है, आपको पता है 2, 3, 6 होता है 16 है, 2, 8 होता है 2, 22 होता है और ये आपका 2, 1 हो 2 और ये 2, 6 हो गया इतने से हो गया अब आपका ये 52, 226 हो गया अब ये भी 118 है तो ये भी 2 से divide हो जागा 2, 5 हो आपका 10 और ये से करके यानि इसके लास में डिजिट 8 है इसमें 6 है यानि ये सारे नंबर किससे divide हो रहे है 2 से तो डिविजिबल्टी रूल of 2 इस अ नंबर इस डिविजिबल बाइ 2 इस लास डिजिट इस अनिवर नंबर त इस 0, 2, 4, 6, 8 इसलिए किसी भी नंबर को देख के आप आसानी से बता सकते हो कि वो नंबर 2 से divide होता है कि नहीं नेक्स नंबर हमारा होता है 3 अब 3 के लिए भी कुछ रूल है A number is divisible by 3 if the sum of its digit is divisible by 3 कोई भी नंबर 3 से कब divide होता है जब उस नंबर के सारे digits को हम प्लस करेंगे भी आगे बताएंगे और उनका जो addition होगा वो 3 से divide होगा For example माल लो हमारे पास कोई number है 36, ओके अब 36 को अगर हम add करते हैं तो 3 plus 6 is equal to 9 ठीक है और आपको पता है जो 9 है किसे divide हो रहा है 3 से that means 36 is divisible by divisible by 3 understood एक number और देते हैं माल लो हमारे पास number है 43 अब आपको last में 3 दीख रहा है लेकिन जरूरी नहीं है कि 3 सेड़ इसके लिए क्या करोगे 4 plus 3 4 plus 3 7 और आपको पता है 3 की table में 7 नहीं आता that means 7 से divide नहीं होता अब चलिए number देखते हैं तो 16 के लिए 1 plus 6 is equal to 7 ये भी दिवाइड नहीं हो रहा हो कि अगर हमारे पास 18 है तो 1 plus 8 is equal to 9 तो यानि 18 में क्या है 9 आया that means ये 3 से divide हो रहा है आपको सिर्फ उन डिजिस को प्लस करना है for example हमारे पास डिजित है 72 तो 72 के लिए 7 plus 2 is equal to 9 और 9 आपको पता है 3 से divide हो जाता है next number हम लेते है 3, 1, 6 बड़ा number अब 3 plus 1 plus 6 3 और 1 कितना होता है 4, 4 और 6 कितना होता है 10 तो 10 त्री की table में नहीं आता that means ये divide नहीं होता मालो number है 4, 2, 9, 3 तो क्या करोगे 4 plus 2 plus 9 plus 3 कितना हुआ 4 और 2, 6 6, 6 और 9, 15 है ना 15 के और 3, 16, 17, 18 यानि ये number किससे 3 से divide हो सकता है try करके देखे 4, 2, 9, 3 है ना क्या एक मिन 4 और 2, 6 6 और 9, 15 15, 16, 17, 18 तो इसको 3 से divide करके देख लीजे होता है 3 और 3 या आपका 12 तो 3, 4 और 12 है ना फिर हमने उपर से उतार है 9, 3, 3 और 9 और फिर हमने उतार है 3 3 और 3, 3 और 3 तो ये number और हो रहा है तो ये number और हो रहा है तो a number is divisible by 3 if the sum of its digit is divisible by 3 तो ये ये हाँ देखे 36 है तो 3 प्लिस 6 और 9 अभी 9 तो आपको पता है 3 की टेबल में आता है तो ये है 7 प्लस 2 और 9 तो ये yes है 3, 1, 6 का अगर हम add करते हैं तो total होता है 10 that means ये है no understood यानि ये number 3 से divide नहीं है understood next number हमारा है divisibility by 5 अभी हमारे पार बहुत सारे rules होते हैं लेकिन हमें अभी कुछी numbers के पढ़ने हैं 2 का पढ़ने हैं, 3 का पढ़ने हैं 4 के भी होते हैं हर number का divisibility rule होता है next number हमारा है 5 जो अभी हमारे लिए यूज के हैं a number is divisible by 5 ध्यान से सुने पहला 2 था 2 में even numbers होना चाहिए 3 में क्या है total sum उनको 3 से divide होना चाहिए इसमें क्या है a number is divisible by 5 if the digit at its 1's place last with 0 और 5 कोई number 5 से तब divide होता है कि उसकी last की digit या तो 0 पे खतम होती है या 5 पे खतम होती है अब जैसे 5 की table ही देख लीजे यह 0 है यह 5 है यह 5 है यह 60 है यह 120 है यह 5 है तो जैसे कि हमने 2 में भी पढ़ा था कि last की digit 0 होने चीए तो यह 2 से भी डिवाइड हो रहा है यह भी 2 से डिवाइड हो रहा है लेकिन यह number 2 से डिवाइड नहीं हो रहा है क्योंकि इसमें even number नहीं है तो divisibility rule of 5 is कोई भी number मानलो हमारे पास बहुत बड़ा number है 6, 2, 5, 9, 3, 0 तो आपको सिर्फ last की digit देखने है 5, 2, 3, 5, 6, 5 तो last की digit अगर 5 और 0 5 और 0 है that means यह 5 से डिवाइड होगा understood फिर से सुन लेजे 2 के rule में क्या होना है आपके even numbers होने चीए न 0, 2, 4, 6, 8 है ना यह 2 का है फिर 3 में क्या होगा उनका जो plus होगा हो क्या होना चीए 9 से डिवाइड होना चीए 5 में क्या होगा 0 और 5 इसकी last की once की place पे होंगी that means वो 5 से डिवाइड होगा तो अभी हमने पढ़े 3 डिवाइड होगा next number हमारा क्या है divisibility by 6 ठीक है इसको जरा ध्यान से सुनिए all numbers divisible by 2 and 3 बोथ हार divisible by 6 अगर कोई number 2 से भी डिवाइड हो रहा है और 3 से भी डिवाइड हो रहा है that means वो क्या होगा 6 से भी डिवाइड होगा a number will be divisible by 6 if its once digit is an even number यानि उसकी जो once की digit भी आगे करेंगे वो even number है and the sum of its digit is divisible by 3 दोनों रूल होने चाहिए यानि उसकी जो last की digit है जो 2 से डिवाइड होती है तो 2 में तो even number होना है और 3 में क्या होना है उन सबका जो add करेंगे वो क्या होना चाहिए 3 से डिवाइड होगा तभी कोई number 6 से डिवाइड होगा आपको जैसे समझाते है अब जैसे number है हमारे पास 24 ठीक है तो आपको पता है इस के लास में 4 है तो इसको हम प्लस कर देते हैं तभी वो 6 से होगा अगर 2 प्लस 4 क्या है आपका 6 तो यह यानि किस से डिवाइड हो रहा है 3 से अगर कोई number 2 से भी डिवाइड हो रहा है और 3 से भी डिवाइड हो रहा है that means वो किस से डिवाइड होगा 6 से दोनों number से अगर कोई number डिवाइड होता है तभी वो 6 से डिवाइड होगा जैसे अब आपके में है 92 अब आपने इसका last digit तो देख लिया यानि ये 2 से डिवाइड हो रहा है तो ये 2 से तो डिवाइड हो रहा है 3 से डिवाइड कर लेकले 9 प्लस 2 क्या हो गया 11 जो कि 3 से डिवाइड नहीं होता that means ये number 6 से डिवाइड नहीं हो रहा ओके अंडर सूर जैसे 3, 45 इसकी last की डिजिट के है 5 तो सीधा सीधा है कि ये 2 से डिवाइड नहीं हो रहा है that means ये 6 से भी डिवाइड नहीं हो रहा है okay समझ के अब मालो number दे दिया 4, 6, 2 4, 6, 2, 4 तो आपको पता ही last की डिजिट क्या हो रहा है 2 से तो डिवाइड हो रही 3 के लिए इसकी डिवाइड नहीं होता that means ये number 6 से भी डिवाइड नहीं होता that means ये number 6 से भी डिवाइड नहीं होता अब देखें जैसे इसमें है 24 तो 24 में last की डिजिट तो 4 है तो यानि 2 से डिवाइड हो जाएगा आपको 2 प्लस 4 तो 6 होता है तो 6 आपका 3 से डिवाइड होता है इसलिए ये 6 से डिवाइड हो जाएगा अब 92 लास्ट का number 2 है तो ये 2 से तो डिवाइड हो रहा है लेकिन 9 और 2 क्या हो रहा है 11 11 है तो ये 3 से डिवाइड नहीं हो रहा that means 6 से भी डिवाइड नहीं हो रहा 345 5 है that means यह सीधा सीधा इसाब है कि यह 2 से तो डिवाइड नहीं हो रहा लेकिन 3 से हो रहा इसलिए एक ही नमबर से हो रहा है इसलिए 6 से भी नहीं होगा अब हमारे पास है divisibility by 9 हमने 2 का पढ़ लिया 3 का पढ़ लिया जो थोड़ा सालाग है वो 6 का है यह 6 वाले नमबर में 2 और 3 दोनो से डिवाइड हो a number is divisible by 9 इसका भी डूल वैसा ही है जैसा 3 का है a number is divisible by 9 if the sum of its digit is divisible by 9 3 और 9 अब 3 में क्या था? सारे number को add कर रहे थे तो 3 से divide होना चाहिए उसी तरह 9 में क्या है अगर उनका सारा total को हम divide करेंगे plus करेंगे तो 9 से divide होना चाहिए जैसे देखे 54 54 को अगर आप plus करते हो 5 और 4 कितना होता है 9 9 तो आपको पता है 9 की table में आता है यानि yes 4 7 7 4 plus 7 कितना होता है 11 11 plus 7 क्या है 18 यान 18 आपको पता है 9 की table में होता है that means यह divide होगा 1 1 8 1 1 8 में 1 और 1 कितना होता है 2 2 और 8 कितना होता है 8 9 10 अब यह हमें मिला total 10 और 10 आपको पता है 9 की table में नहीं आता है इसलिए यह divide 9 से नहीं होगा next simple a number is divisible by 10 if the digit at its one's place is 0 सबसे easy यह है कि कोई number 10 से तभी divide होगा कि जब उसके last का digit क्या होगा 0 जो number एक और है कि the number which are divisible by 10 जो number 10 से divide होगा वो number 5 से भी होगा क्यों होगा क्यों होगा क्यों हमने 5 के rule में क्या पढ़ा था last में यह तो 0 होना चाहिए 5 होना चाहिए तो एक बार फिर से एक recap देख लीजिए फटा फटा फट कि 2 में even number 3 में add करके 3 से divide होना चाहिए है ना उसके बाद 5 में last में 0 और 5 होना चाहिए 6 में 2 से भी होना चाहिए 3 से भी होना चाहिए 9 में भी addition 9 से divide होना चाहिए और 10 में last में क्या आना चाहिए 0 और जो number 5 से होगा वो 10 से भी होगा क्योंकि उसमें क्या है divisible by 10 अगर कोई number 10 से divide होगा that means वो 5 से भी divide होगा क्योंकि उसमें last में क्या है जीरो ओके तो आप लोग ये सारे डिविसिबिल्टी रूल्स पढ़िएगा और इस पे बेस्ट एक्सेसाइज हम लोग नेक्स क्लास में पढ़ेंगे थैंक्यू चिल्डरन